नमस्कार आप सभी को। इस वीडियो में मैं आज आपको बताने वाला हूं Bharatiya Sakshya Adhiniyam में section - 21। जो ये section - 21 है, यहाँ पर ये admission के बारे में ही बता रहा है। कब relevant माना जाएगा admission, उसको कब एडमिट कर लेगी Court civil cases में। यहाँ पर civil cases के बारे में बात की गई है। section - 21 यहाँ पर civil cases के बारे में बात कर रहा है। Civil cases में कब एडमिट कर लेगी किसी की स्टेटमेंट को, जो कि फैक्ट्स है, circumstances जो केस के, उनके फैक्ट्स को कब एडमिट करेगी Court, यहाँ पर यही बता रहा है। तो चलिए इस वीडियो में जानते हैं कब relevant होंगे वो फैक्ट्स, कब मानेगी उसको admission civil cases में। तो चलिए जानते हैं। In civil cases no admission is relevant. जो civil cases होते हैं, civil cases में relevant नहीं माने जाएंगे, उसको admission एडमिट नहीं किया जाएगा। Relevant जो वहां पे फैक्ट्स है उनको एडमिट नहीं करेगी Court. ऐसा क्यों है, क्यों नहीं करेगी? अब इसमें कुछ conditions दी गई है। If it is made either upon an express condition that evidence of it is not to be given. अब यहां पर यह बताया गया है कि जो parties होती है, जो केस की parties होती है, वहां पर अगर वो, अगर वहां पर वो कोई एग्रीमेंट कर लेते हैं ना, अपने वहां पर condition मेंशन कर देते हैं कि आप यहां पर इन फैक्ट्स को नहीं, नहीं डिस्क्लोज करेंगे Court में। जब भी Court में कोई केस चलेगा तो वहां पर आप Court में ये फैक्ट्स डिस्क्लोज नहीं करेंगे, ये वहां पर आप एविडेंस नहीं दे सकते। अगर वहां पर parties एक दूसरे से क्या कर लेती है, एक एग्रीमेंट कर लेती है, तो उन केसेस में वहां पर उन फैक्ट्स को डिस्क्लोज नहीं किया जाएगा और न ही उन फैक्ट्स को relevant माना जाएगा और न ही उनको एडमिट करेगी Court. चाहे उस केस से रिलेटेड वो फैक्ट्स relevant हो तब भी उसको admission नहीं माना जाएगा, क्योंकि वहां पर वो जो भी वहां पर वो अपना वो देंगे ना फैक्ट्स जो भी डिस्क्लोज करें, क्योंकि वहां पर उन्होंने ऑलरेडी एग्रीमेंट कर लिया था कि हम इसके इन फैक्ट्स को, इन एविडेंसेस को यहाँ पर क्या नहीं करेंगे, डिस्क्लोज नहीं करेंगे और नए नए Court में इसको हम बताएंगे, और अगर बताएंगे भी तो वहां पर ये relevant नहीं माने जाएंगे, इसको एडमिट नहीं करेगी Court. अब आगे देखिए, आगे क्या लिखा है, और under circumstances from which the court can infer that the parties agreed together that evidence of it should not be given. अब यहां पर भी ये, ये दूसरी लाइन यहां पर है जो ये यहां पर यही बता रही है, जब parties ने एक दूसरे के साथ क्या कर लिया है, एग्रीमेंट कर लिया है कि हम यहां पर जो हमने condition में लिखा है कि हम ये फैक्ट्स, ये एविडेंसेस Court में नहीं दिखाएंगे, नहीं वहां पर जो अगर ये केस से रिलेटेड relevant भी है तब भी नहीं दिखाएंगे। अगर मान लीजिए किसी पार्टी ने दिखा भी दिया तो Court वहां पर देखेगी पहले, जब दोनों में पहले एग्रीमेंट होता है उस एग्रीमेंट को देखेगी कि वहां पर जो इन्होंने बोला था यहां पर ये इन्होंने पालना की है, तो Court वहां पर infer करेगी, वहां से उनके एग्रीमेंट को देखेगी। अब मान लीजिए कुछ ऐसे केसेस होते हैं जहां पर एग्रीमेंट नहीं, नहीं होता parties में, वो कैसे? मान लीजिए किसी दो parties हैं, अब दोनों parties में प्रॉपर्टी से रिलेटेड केस चल रहा है, अब फिर बाद में ये चले जाते हैं कहाँ पर, मीडिएशन में, ठीक है, मीडिएशन सेंटर होते हैं ताकि वहां पर वो समझौता कर सके। तो वहां पर क्या होता है, ये दोनों क्या करते हैं, अपने फैक्ट्स को डिस्क्लोज कर देते हैं। ए पर्सन बोलता है यहाँ पर बी पर्सन को कि मेरा इस प्रॉपर्टी में 40% हिस्सा है और तेरा 60% हिस्सा है। तो यहाँ पर ये डिस्क्लोज कर रहा है पर्सन। अब यहाँ पर बी पर्सन कोर्ट में जाकर बाद में नहीं बोल सकता कि यहाँ पर ये 40% बोल रहा था, यहाँ पर जब हमारा यहाँ पर डिस्प्यूट रिजोल्व होने वाला था, तो यहाँ पर डिस्प्यूट तो रिजोल्व हुआ नहीं था, तो बाद में ये पर्सन कोर्ट में जाकर नहीं बोल सकता कि यहाँ पर ए पर्सन ने एडमिट किया था तब कि मेरा इसमें 40% हिस्सा है सिर्फ, नहीं, ऐसा यहाँ पे डिस्क्लोज नहीं कर सकता। तो दोनों तब कॉम्प्रोमाइज की स्टेज पर थे। अगर जब पार्टीज में कॉम्प्रोमाइज हो रहा हो तो वहां पर जब दोनों फैक्ट डिस्क्लोज करते हैं अपने, तो वहां पर वो रेलिवेंट नहीं होंगे फिर, और ना ही कोर्ट उनकी रेलिवेंसी को वहां पर एडमिट करेगी, उनको admission नहीं माना जाएगा उनके स्टेटमेंट को। ये यहाँ पर ये बता रहा है section 21। अब इसी में ये एक Explanation दी गई है, ये यहाँ पर बता रही है explanation, nothing in this section shall be taken to exempt any advocate from giving evidence of any matter of which he may be compelled to give evidence under subsection 1 2 of section 132। ये जो Explanation है यहाँ पर ये यही बता रही है कि जब मान लीजिए अगर कोई पार्टीज है, पार्टी जब advocate के पास जाती है तो advocate के पास तो वो सारी बात सच सच बताते हैं कि मैंने ऐसा ऐसा अपराध कर दिया पर सो प्लीज मुझे बचाइए। तो जो हमारा section 132 है ना भारतीय न्याय संहिता में, वहां पर यह बता रहा है कि जो प्रिविलेज कम्युनिकेशन होती है ना, मान लीजिए advocate और क्लाइंट के बीच में जो भी कम्युनिकेशन है, तो वहां पर advocate कोर्ट में जाकर नहीं बताएगा कि इस पर्सन ने यहाँ पर मुझे अपने अपने फैक्ट्स बताए हैं, इसने मुझे एविडेंस दिया है ये, तो वहां पर वो advocate वहां पर नहीं बताएगा जाकर के। ये जो Explanation यहाँ पर ये बता रही है, अगर कोर्ट कंपेल करती है किसी advocate को कि आप यहाँ पर डिस्क्लोज कीजिए जो फैक्ट्स है यहाँ पर, जो रेलिवेंट फैक्ट्स है, तो वहां पर वो डिस्क्लोज करेगा। लेकिन वो कुछ ऐसे केसेस होंगे जहां पर advocate को करना ही पड़ेगा, लेकिन है तो 132 के अंडर वो प्रिविलेज कम्युनिकेशन, लेकिन थोड़ी उसके अंदर एग्जेप्शंस आ जाती है। जैसे मैं आपको एग्जांपल बता देता हूं, मान लीजिए ए पर्सन एक वकील के पास जाकर बोलता है कि मैं एक ऐसा अपराध करना चाहता हूं जिससे मैं सी पर्सन से अपना बदला ले सकूं, तो यहां पर बी पर्सन जो advocate है, यहां पर कोर्ट इससे पूछ सकती है। कोर्ट क्या कर सकते हैं, इस advocate को बुला करके यहां पर पूछ सकती है कि आपके सामने ए पर्सन ने जो कन्फेशन किया था अपना, आपको बताया था, आपके जो सर्कमस्टांसेस केस के उसके बारे में बताया था, तो आप हमें इस बार इसके, इसके बारे में बताइए। तो वहां पर ये advocate वहां पर बताएगा, फिर वो section 132 के अंदर नहीं होएगा, इंक्लूड नहीं होएगा वहां पर, क्योंकि यहाँ पर ए पर्सन एक किस्म से इसको बोल रहा है कि मैं एक अपराध करना चाहता हूं, तो ए पर्सन यहाँ पर अगेंस्ट the law जाकर एक्ट करना चाहता है, तो यहाँ पर बी पर्सन तो जो advocate है यहाँ पर साथ तो देगा नहीं, तो इसी वजह से यहाँ पर ये Explanation दी गई है।
यहाँ पर कोर्ट मजबूर कर सकती है, कंपेल कर सकती है advocate को कि आप हमें यहाँ पर relevant फैक्ट बताइए, जहां पर उन फैक्ट्स को क्या करेगी कोर्ट, एडमिट करेगी, उनको admission मान लेगी। अब मैं आपको एक केस भी बता देता हूं उसमें, उस केस से और आपको क्लियर हो जाएगा जो section - 21 है यहाँ पर क्या बता रहा है। केस का नाम है सुरजीत वर्सेस गुरुचरण। इस केस में होता यह है कि इन दोनों में से एक पार्टी क्या करती है, वो एक लेटर रिटर्न में देती है, लिख कर देती है, यहाँ पर जो मैंने क्रुअल्टी की थी आपके साथ वो मैं मानता हूँ मुझसे क्रुअल्टी हुई, अब मैं माफी मांगना चाहता हूँ। मतलब कि यहाँ पर वो रिटर्न में एक अपोलॉजी मांग रहा है, अपोलॉजी फाइल कर रहा है, यहाँ पर अपनी माफीनामा दे रहा है। तो एक किस्म से जो यहाँ पर माफीनामा दे रहा है लिखकर, तो यहाँ पर क्या इसको कोर्ट मान लेगी, admission मान लेगी? इसको नहीं मानेगी। अब यहाँ पर admission इसलिए नहीं मानेगी क्योंकि यहाँ पर ये एक माफीनामा दे रहा है। वहां पर अगर माफीनामा दे रहा है, रिटर्न में दे रहा है, तो वहां पर तो वो माफी मांग रहा है, तो उसके खिलाफ जाकर वहां पर वो एक्ट नहीं करेगा। एक किस्म से यहाँ पर कॉम्प्रोमाइज की बात चल रही थी, तो कॉम्प्रोमाइज में जो रिटर्न में दिया है उस एक पार्टी ने दूसरी पार्टी को, तो वो दूसरी पार्टी इसके खिलाफ जाकर यहाँ पर भी एक्ट नहीं करेगी। नो प्रिजुडाइज law है, ठीक है। नो प्रिजुडाइज law का मतलब यही होता है जो मैंने आपको बताया इस केस से रिलेटेड, मतलब कि उसके अगेंस्ट जाकर हम वहां पर एक्ट नहीं करेंगे। फिर जो स्टेटमेंट किसी पर्सन ने दिया है फॉर कॉम्प्रोमाइज, या फिर वो मीडिएशन में गए थे, एडीआर में गए थे, तो उन केसेस में वहां पर नो प्रिजुडाइज law आ जाता है, उनके ऊपर फिर law अप्लाई नहीं होगा अगर वहां पर वो एडमिट कर रहे हैं कोई फैक्ट। तो यहाँ पर ये section - 21 यही बता रहा है Civil Cases में। तो इस केस से आपको क्लियर हो गया होगा जो section - 21 यहाँ पर क्या बता रहा है। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल भी दे देता हूं अपनी तरफ से। एक पर्सन होता है तो वो पर्सन ट्रेन में यात्रा कर रहा होता है, तो जो यहाँ पर ए पर्सन ट्रेन की ट्रेन में चढ़ रहा होता है ना, तो ट्रेन चल पड़ती है। अब ट्रेन को, अब ट्रेन के चलने पर यहाँ पर ए पर्सन को हो जाता है ग्रीवियस हर्ट, इसको चोट आ जाती है ए पर्सन को। तो यहाँ पर ए पर्सन फिर जो रेलवे अथॉरिटी होती है, रेलवे अथॉरिटी आकर इससे रिक्वेस्ट करती है कि आप हमारे जो रेलवे के डॉक्टर है उससे आप एग्जामिनेशन करवा सकते हैं, अपना मेडिकल एग्जामिनेशन करवा सकते हैं। और यहाँ पर इसको रेलवे अथॉरिटी की तरफ से ए पर्सन को डैमेज सर्टिफिकेट भी दिया गया। अब ए पर्सन क्या करता है, सूट फाइल कर देता है। अब यहाँ पर ये ए पर्सन, यहाँ पर ये जो डैमेज सर्टिफिकेट दिया गया था रेलवे अथॉरिटीज की तरफ से, यहाँ पर ये इसमें लिखा भी हुआ था विदाउट प्रिजुडाइज law. अब यहाँ पर विदाउट प्रिजुडाइज law का मतलब तो ये हो गया ना, यहाँ पर जो ये इसमें स्टेटमेंट लिखी थी डैमेज सर्टिफिकेट से कि हमारी तरफ से ये आपको डैमेज हुआ है, इसका हम क्लेम देने के लिए भी तैयार हैं, तो यहाँ पर ए पर्सन फिर इनके खिलाफ यूज नहीं कर सकता इस स्टेटमेंट को, क्योंकि यहाँ पर एक विदाउट प्रिजुडाइज law है, ठीक है, विदाउट प्रिजुडाइज law आ जाता है यहाँ पर। तो फिर यहाँ पर ए पर्सन ये जो डैमेज सर्टिफिकेट रेलवे अथॉरिटी की तरफ से मिला है, रेलवे अथॉरिटी के खिलाफ जाकर यहाँ पर ये, ये स्टेटमेंट नहीं दे सकता, ठीक है, मतलब कि इसको admission नहीं माना जाएगा। जो यहाँ पर डैमेज सर्टिफिकेट रेलवे अथॉरिटी की तरफ से दिया था, कोर्ट इसको admission नहीं करेगी, इसको एडमिट नहीं करेगी इस फैक्ट को। तो अब आपको क्लियर हो जाना चाहिए जो section - 21 है यहाँ पर ये क्या बताने की कोशिश कर रहा है। अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम जानेंगे section - 22 को। आज के लिए इतना था, ओके बाय।